Punjab के अजनाला कस्बे के कुएं में जो नरकंकाल मिले हैं वो उन 246 भारतीय सैनिकों के हैं जिन्हें 1857 के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों द्वारा बेरहमी से मार दिया गया था। मारे गए सैनिक गंगा के मैदानी इलाकों के रहने वाले थे। इस स्टडी को 26 अप्रैल को Frontiers in Genetics नाम के जर्नल में प्रकाशित किया गया। स्टडी के मुताबिक कुएं में जिन सैनिकों के नरकंकाल मिले हैं वो British Indian Army की 26वीं Bengal Infantry का हिस्सा थे। अंग्रेजी अखबार Indian Express की रिपोर्ट के मुताबिक पुरातत्वविदों ने अजनाला के कुएं को ऐसी जगह बताया है जहां 1857 के विद्रोह से जुड़े सबसे अधिक नरकंकाल पाए गए हैं। Indian Express की रिपोर्ट बताती है कि अजनाला के इस कुएं का जिक्र एक ब्रिटिश अधिकारी द्वारा लिखी गई किताब में मिला है। वो अधिकारी 1857 के विद्रोह के दौरान अमृतसर में डेप्यूटी कमिश्नर के तौर पर तैनात था। इस किताब में लिखा हुआ है कि लाहौर स्थित मियां मीर कैंटोनमेंट के सिपाही बीफ और पोर्क चर्बी वाले कारतूसों का विरोध कर रहे थे। इसके चलते उन्होंने कुछ ब्रिटिश अधिकारियों की हत्या कर दी, फिर Punjab की तरफ भाग निकले। उन्हें पकड़ लिया गया और अजनाला के पास मार दिया गया। किताब के मुताबिक अजनाला के पास लगभग 282 भारतीय सैनिकों की हत्या की गई थी। किताब में आगे लिखा है, क्योंकि बड़े स्तर पर की गई इन हत्याओं की जानकारी बाहर जाने से और अधिक विद्रोह भड़कने की आशंका थी, इसलिए अधिकारियों ने शवों को तुरंत कुएं में फेंक दिया। इतिहास की किताबों में इस घटना का उतना जिक्र नहीं होता जितना कि जालियांवाला बाग हत्याकांड का होता है। कई इतिहासकार ये भी मानते हैं कि अजनाला कुएं में मिले नरकंकाल उन लोगों के हैं जिनकी हत्या विभाजन के दौरान हुए सांप्रदायिक हिंसा में हुई। Indian Express की रिपोर्ट बताती है कि साल 2014 में कुछ कम अनुभवी पुरातत्वविदों ने अवैज्ञानिक तरीके से इस कुएं से कुछ नरकंकाल निकाल लिए, जिसके बाद सरकार ने Punjab यूनिवर्सिटी के एंथ्रोपोलॉजिस्ट जे एस सहरावत के नेतृत्व में वैज्ञानिक तरीके से जांच करने के लिए एक ग्रुप का गठन किया। इस ग्रुप ने कंकालों के कई हिस्सों का वैज्ञानिक परीक्षण किया, मसलन दांत, जबड़े के हिस्सों, मेरुदंड, खोपड़ी, हाथ और पैर की उंगलियों, फीमर, कॉलरबोन और हाथ की हड्डियों का परीक्षण किया गया। साथ ही साथ इन नरकंकालों के साथ कुछ पुराने सिक्के, ज्वेलरी और मेडल भी मिले। इस कुएं से दांतों के कुल 9646 सैंपल मिले। ये अब तक किसी पुरातात्विक साइट में पाया गया सबसे बड़ा तीत सैंपल है। अब तक 4000 सैंपलों का विश्लेषण किया जा चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक अच्छी क्वालिटी के 50 तीत सैंपल की डीएनए जांच की गई। इसके साथ 85 तीत सैंपल का ऑक्सीजन आइसोटोप एनालिसिस हुआ। स्टडी करने वालों ने बताया कि दांतों में खाने के जो सैंपल पाए गए हैं उसे पता चला कि हत्या करने के बाद कुएं में जिन लोगों को फेंका गया वो गंगा के मैदानी इलाकों से संबंध रखते थे, खासकर उत्तर प्रदेश, बिहार और बंगाल से। इससे पहले माना जा रहा था कि कुएं में पाए गए नरकंकाल पाकिस्तान के Punjab में रहने वाले लोगों के थे।
इस स्टडी के बारे में Indian Express से बात करते हुए जे एस सहरावत ने कई जरूरी बातें बताई। उन्होंने बताया कि ट्रेस एलिमेंट्स और डीएनए एनालिसिस के आधार पर पता चला है कि जिन सैनिकों को मारा गया उनकी उम्र 21 साल से उनचास साल के बीच थी। उन्होंने आगे बताया, डेंटल पैथोलॉजी एनालिसिस के आधार पर पता चला कि मारे गए सैनिक हेल्दी थे और शायद इसलिए ही सेना में थे। आर्मी में होने की वजह से उनके पास अच्छी डेंटल हेल्थ बनाए रखने की सुविधाएं उपलब्ध थीं। स्टडी में यह भी सामने आया कि इन सैनिकों को बहुत ही क्रूरता से मारा गया। स्टडी करने वालों को छियासी खोपड़ियों में दोनों बाहों के बीच चोट के निशान मिले हैं, जिससे पता चलता है कि उन्हें पॉइंट ब्लैंक रेंज से गोली मारी गई। साथ ही साथ नरकंकालों के साथ पत्थर की गोलियां भी मिली हैं, जिनका इस्तेमाल 19वीं शताब्दी में कैद किए गए लोगों की हत्या में होता था। कूल्हे की हड्डियां भी टूटी पाई गई हैं, जिससे ये पता चलता है कि गोली मारने से पहले सैनिकों को प्रताड़ित किया गया था। साथ ही साथ मृत सैनिकों को दफनाने की जगह सीधे ऊपर से कुएं में उन्हें फेंक दिया गया। इस कुएं से कंकालों के अलावा ज्वेलरी, मेडल और सिक्के भी मिले हैं। कुछ सिक्कों के ऊपर रानी विक्टोरिया के चित्र मिले हैं। बताया जा रहा है कि इस नई स्टडी के सामने आने से भारतीय इतिहास को और अधिक एविडेंस आधारित तरीके से देखने में मदद मिलेगी। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी मुरारी ने। मैं हूं हर्षिता, देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।